हेलो एवरीवन वेलकम टू माई योटब चैनल आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में और फ्रेंट जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि एलपी और टेक्निशन की न्यू वेकेंसी जो है वो फ्यूचर में आने वाली है और उसके रिगार्डिंग हमारे चै आपकी जानकारे के लिए बता दू इससे पहले मैंने तीन वीडियो अप्लोड की हैं सबसे पहले आपको चैनल की प्लेइलिस्ट में जाना है बहुत सारी प्लेइलिस्ट बनी हुई है यहाँ पे एलपी और टेक्निशन वेकेंसी की एक प्लेइलिस्ट है अभी उसमें इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये चूज करने में असानी होगी कि टेक्नीशन की तरफ आपको जाना है या फिर एल्पी की तरफ जाना है ठीक है आठ मिनट का ये वीडियो है लेकिन ये बहुत सारी चीज़े आपको बताएगा और उसके बाद तीसरा जो वीडियो ह इसलिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आज का वीडियो पूरी तरह से फोकस रहने वाला है स्लेबस पर स्लेबस को हम डीटेल में देखेंगे देखो स्लेबस को अगर आप समझ लेते हो किसे भी एक्जाम के तो आधा काम आपका वहीं पे खतम हो जाता है ठीक है तयारी करना एक सेगंड स्टैप होता है पहला स्टैप होता है कि आपको तयारी में क्या करना है मतलब कि देखो पढ़ने के लिए बहुत कुछ है लेकिन क्या क्या पढ़ना है किन चीजों से आपका सेलेक्शन होगा ये चीज़े यहां पर इंपॉर्टन रहती है बेसिक सा स्टैपस आपको कहां से मिल सकता है देखो जब आप फॉर्म अपलाई करोगे ठीक उस टाइम पर आपको एक ट्रेड वहां पर चूज करनी पड़ेगी अपने ट्रेड के अकौर्डिंग उसी के अकौर्डिंग आपका पार्ट बीका स्लेबस रहेगा तो वो स्लेबस आपक आपको नहीं दिखाता हूँ सारी काम की चीज़ आपको देखने को मिलेंगी यह ओफिशल स्लेबस भी है मेरे पास ये भी मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन इससे अच्छा है कि मैं अपनी हेंड राइडिंग में आपको थोड़ा सा चीज़े इजी वे में लिखके दिखा और करेंट अफेर जर्णल अवेर्निस के अधार पर 10 कोशन टोटल 75 कोशन 60 मिनट चीज़ देखो मैत रीजनिंग करेंट अफेर अगर आप प्रिपेर करते हो तो आप सीबिटी वन सीबिटी टू दोनों के लिए तैयारी कर रहे हो ठीक है उसके अलावा सीबिटी वन में सा पढ़नी पढ़ेगी और साइंस के आप बिल्कुल चिंता मत कीज़े जिस ताइम पर वेकेंसी आएगी आपको प्रॉपर नोट्स भी प्रोवाइड कराऊंगा और इस बार हम थोड़ा ट्राइ करेंगे कि साइंस की क्लासिस भी चलाएं ग्रूप डी में भी मैंने अपने स बहुत सारे स्टूडेंट के साथ शेयर किये थे बहुत फायदा स्टूडेंट को मिला आप बायलोजी केमिस्ट्री फिजिक्स के हैंड में नोट्स मेरे पास हैं उसी से मैं आपको सारी चीज़े देने वाला हूँ ठीक है अब यहाँ पे सीबीटी टू में एक चीज एक्स नंबर का जिसमें आप फिजिक्स पड़ेंगे तो यहाँ पर यह मान लो कि कम से कम यह 25 नंबर की तो फिजिक्स ही आती है 15 नंबर की मान के जो लो कि आपकी जो बेसिक साइन्स इंजिरिंग ड्रॉइंग वाली चीज़े होती है वो आती है वो भी आपको दिखाऊंगा स्ल टाइम वर्क, टाइम डिस्टेंस, सिंपल इंटर्स, कंपॉर्ण इंटर्स, प्रॉफिट लॉस और उसके अलावा लगबग पांच चेप्टर आपके अडवांस मैथ के रहते हैं जिसमें मैंसुरेशन, अलजेब्रा, जोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री और स्टाडिस्टि यह सारे टॉपिक बेसिकली रहते हैं, यह मैंने लिखे से लिए हैं ताकि नोटिफिकेशन में बहुत छोटा लिखावा है, यहाँ पे आपको क्लियर नहीं दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लियर दिख जाएगा, रीजनिंग की बात करूँ वही आपके कोडिंग, डिकोड पढ़ना है, जो आप पढ़ते आए हो, ठीक है, उसके अलावा साइंस में फिजिक सेमेस्ट्री बायलोजी पढ़ना है, उसके डेंशन मिल्कुल न मतलो, मैंने आपको बताया है, आपको मैं इस बार हैंडमेड नोट्स तो दूँगा ही, साथ में, क्लासेज भी चलाने के ह दिसमबर तक भी आती है, ँगले साल आपका दो जार चौबिस में, अगर एक्जाम होता है, तो कम से कम एक साल पुराना करंट अफेर आपको पढ़ना पढ़ता है, तो मान गे चलो कि 2020 का करंट अफेर तो आपको फिर भी पढ़ना पढ़ेगा, तो उससे बेटर क्या हैंग पर ना start कर सकते हो उसके notes बनाना start कर दो वो आपके काम आएंगे ठीक है ना जब आप उस time पर current affair की त्यारी करोगे और current affair आप देखो इधर भी 10 number का है इधर भी 10 number का है दस दस नंबर important है दोनों तरह तो इसलिए आपको त्यारी बेज़े start करनी होगी अब मैं आपको बता है जो भी topic आपका week है ना उस पर थोड़ा थोड़ा काम करना अभी से start कर दो देखो ये एक human nature है मैं भले आपको बोल रहा हूँ कि आप तयारी करना start कर दो 99% लोग नहीं करेंगे ठीक है लेकिन होता क्या है कि देखो जब notification आएगा उस time पर आपको फिर समय कम मिलेगा तो अभी से आप क्या कर सकते हो माल लो बहुत लोगो advanced math week हो था ये 5 chapter अभी दीरे दीरे notes बनाना start कर दो कोई भी book ले लो future में मैं आपको वीडियो उसमे book भी बताऊंगा अभी से आप इनके तयारी करना start कर दो ठीक है पुरा details ले बस मैं आपको समझा रहा हूँ अब यहाँ अभी सवाल उठता है basic science and engineering का कि भाई ये कैसे prepare करें मैं ये कहता हूँ कि इसको आप चाहिए अभी prepare ना करो क्योंकि human nature ऐसा है कि जब vacancy आएगी तभी आप इसके बारे में सोचोगे लेकिन आप बाकी चीज़े अभी prepare करना start कर दो mathematics reasoning current अफेर ये तीन चीज़े अभी से prepare कर अब basic science and engineering क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें सिरफ एक rumor बना हुआ है कि बहुत difficult होता है देखो कुछ भी नहीं है अगर आप इसमें देखोगे सबसे पहले ये इधर का हिस्ता छोड़ दो यहाँ से देखना सुरू करो यूनिट्स, measurement, mass weight and density, work power energy, speed velocity, heat temperature, basic electricity, lever and simple machines, ठीक है occupational safety and health, environmental education ये सारे topic आपने physics में जरूर पढ़े होगे अगर आपने group D का exam दिया होगा मैंने जो अपने notes share की थे सारे topic उसमें ये कि मैंने cover किये थे अब उसके अलावा मालों की 25 नंबर के तो यही रहते हैं बचे वे जो 15 नंबर है उसमें आपकी topics cover होते हैं projections, view, drawing instrument, lines, geometric figure, symbolic representation अब ये आपको कहां से पढ़ना है, कौन सा channel best है, कौन सी book best है, वो आगे future videos में आपको बताऊंगा बाकी ये दिमाग से निकाल दोगे, ये बहुत difficult है, इतना difficult भी नहीं है, ठीक है, not easily आप इसको cover कर जाओगे तो ये होगे आपका basic science and engineering, अब उसके बाद क्या होता है, ये आपका CBT2 का part A होगा, आप CBT2 का जो part B है, जिसमें आपका trade test होता है वो slabus आपको कहां से मिलेगा, वो मैं आपको बता देता हूँ, official आप कहां से slabus को देख सकते हैं तो देखो आपको क्या करना है, simply description में मैंने अपने telegram group का link दे रखा है, वहाँ पे आपको आना है, वहाँ पे एक link मैंने दिया है, इस link पे आपको आके click करना है जैसे इस link पे आप click करोगे, तो आप आजाओगे इनकी official website पे, ठीक है, जहाँ पे आपको अपनी trade के according, अब ये तो आपको पता ही है, आपकी trade कोन सी है आप जैसे आप आओगे देखो, यहाँ पे सारा जो syllabus है ये detail में नोंने बताया है, ठीक है, जैसे मैं एक आपको दिखादा हूँ, माल लो कि यहाँ पे मैं किसी को click करूँगा, यह मैंने किया electronic mechanic, ठीक है, जैसे मैं इस पे click करूँगा, तो इसका जो detail syllabus का PDF है वो मेरे सामने यहाँ पे download होके आजाएगा, अभी एक दो second का समय लगेगा, और यहाँ से आप अपनी सभी trade का detail और official syllabus देख सकते हो, यह RRB Bangalore के official website है, इस पे इस syllabus detail में दे रखा है, ठीक है, आप क्योंकि देखो, हालाकि यह qualifying nature का होता है, पार्ट भी लेकिन, अगर आप इसको qualify नहीं क तो आप बाहर हो जाओगे, तो यह आपको अपनी trade के बारे में पता होना चाहिए, सही तरीके से कि आपको पढ़ना क्या है, अब देखो, यहाँ पे आपका electronic mechanic का पूरा syllabus आगया, कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, अभी से यहाँ पे आप देख सकते हो, यह पूरा PDF है, औ और यह books वगेरा future में मैं आपको बताऊँगा कि कौन सी books से आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है, तो आज कि इस वीडियो में detail में slivers को पूरा analyze किया है, सारी चीज़े आपको बताई है, I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो च